भारत के राजनीते के साथ साथ मौसम भी अजब भी खेल कर रहा है जाएंग तरफ देश के कुछ हिस्सों में जानलेवा तुफान ने तांडफ मचा रखा है तो दूसरी तरफ लूग के थपेडे से लोगों की जान आफ़त में आ गई है हम बात कर रहे हैं पिंक सिटी राजिस्थान की जो इन दिनों प्रचन गर्मी की आग से धदक रहा है चलचलाती गर्मी से राजिस्थान के हालात इतने गंभीर है कि कई लोग इसकी चपेट में आ चुके हैं सरकारी आकडों के मुताबिक राजिस्तान में हीट वेव से अब तक 6 लोगों की मौत हो चुकी है जबकि सरकारी और प्रैविड अस्पतालों में हीट स्टोक के मरीजों की संक्या दिन बदिन बढ़ती जा रही है राजिस्तान में नौतपा की शुरुआत भी हो चुकी है यानि गर्मी का रौदर रूप वो नौ देन जब सूरज धर्टी पर सबसे जादा आग उगलता है ऐसे में राजिकी स्थिती और भी भयावक हो सकती है राजिस्तान में गर्मी का अंताजा आप सोशल मीडिया पर बारेल इन तस्वीरों से लगा सकते हैं तस्वीरों में जैसल मेर के रितीले इलाके में बीएसेफ जवान रेट पर ओमलेट बनाते और पापड सेक्ते नजर आ रहे हैं जबकि दूसरी तरफ में गाड़ी के बोनट पर जवानों ने रोटी से की इस वक्त सूरच की तपेश और गरम हवा से राजिस्तान के लोग जुलस रहे हैं घरों से निकलते ही शरीर पसीने से तरबतर हो रहा है पंखे, कूलर, AC सभी ने काम करना बन कर दिया है इस गरमी ने आमजन जीवन पूरी तरह से अस्थ व्यस्थ हो गया है वही मौसम विभाग ने पश्चिम राजिस्तान के कुछ हिस्सों के साथ पंचाब, हर्याना, चंडिगड, दिल्ली, उतरपदेश, पूर्वी राजिस्तान में 30 मई तक उष्ण लेहर चलने की चिताबनी जारी की है राजिस्तान के करीब बाई जिलो में हीट वेव का रेड अलट भी है